Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम सीखेंगे बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा डिज़ाइन पैटर्न। केवल वन रो की डिज़ाइन है फ्रेंड्स। इसे आप जैकेट में डालें, आउटर में डालें, कैप में डालें, शॉल, स्टॉल, मफलर, आप जो भी बनाना चाहें इसे बनाइए। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है, केवल एक सिलाई में ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए आपको डिज़ाइन पैटर्न बताते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन की घंटी उसे प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड देखिए, ये डिज़ाइन पैटर्न जो है राइट साइड से स्टार्ट होगा, चाहे रॉन्ग साइड से आप स्टार्ट कीजिए, दोनों साइड से आपको सेम बनाना है, ठीक। और ये थ्री के मल्टीपल बनेगा, प्लस टू फंदे आपको साइड के ऐड स्टिच लेने हैं। तो टोटल यहाँ पर हमने ट्वेंटी फंदे लिए हुए हैं। तो देखिए डिज़ाइन पैटर्न का ये फर्स्ट रो है, राइट साइड है। तो इसको हम देखिए फर्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को अपनी साइड लाएंगे और देखिए ये दो फंदों को एक साथ ऐसे, दो फंदों को हम एक साथ ऐसे बुनेंगे, दो का एक करेंगे और धागे को अपने ही साइड रखते हुए हम ये फंदा सीधा बुनेंगे। जब हम सीधा बुनेंगे ना तो यहाँ पर देखिए एक जाली वाला फंदा आ जाएगा, ठीक ना। तो देखिए हमारे ये थ्री के थ्री फंदे, जहाँ हमने यहाँ पर दो का एक किया ना तो एक फंदा कम हुआ तो ये जाली से एक फंदा मेरा बढ़ गया, तो ये तीन के तीन फंदे हो गए, ठीक। अब यही आपको बार बार रिपीट करना है फर्स्ट रो में। देखिए धागे को अपनी साइड के दिए और दो फंदों जो दो फंदे लीजिए और दो फंदों का आप एक कर दीजिए, दो का एक करेंगे और फिर धागे को अपनी साइड रख के हम सीधा जब बुनाई करेंगे तो एक फंदा हमारा जाली वाला यहाँ पर आ जाएगा, तो तीन के तीन फंदे रहेंगे। देखिए धागे को अपनी साइड कीजिए, दो फंदों का एक करेंगे, धागे अपनी साइड ही रहने दीजिए ऐसे, फिर हम सीधा बुनेंगे। फिर देखिए धागे को अपनी साइड कीजिए, दो फंदों का एक करेंगे और ये फंदा हम सीधा ऐसे बुनेंगे। देखिए फंदे को, धागे को अपनी साइड रखेंगे ना तो एक जाली वाला फंदा अपने आप आ जाएगा। धागे को अपनी साइड करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे और जब हम सीधा बुनेंगे देखिए ऐसे, फिर धागे को अपनी साइड करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे, धागे को अपनी साइड ही रहने देंगे और ये सीधा बुनाई करेंगे तो एक फंदा हमारा हो जाएगा जाली वाला। और ये साइड का ऐड स्टिच है तो इसे हम सीधा बुन लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा ये रो वन कंप्लीट हो गया है। अब यही वन रो हमें बार बार रिपीट करना है। देखिए रॉन्ग साइड और राइट साइड इसमें कुछ भी नहीं है, तो इसमें आप अपनी जैसे जैकेट वगैरह बना रहे हैं, आउटर बना रहे हैं तो आप बॉर्डर बनाएंगे उस हिसाब से राइट और रॉन्ग साइड होगा। शॉल स्टॉल मफलर बना रहे हैं तो फर्स्ट रो से आप ही स्टार्टिंग करेंगे तो इसमें कोई रॉन्ग और राइट साइड नहीं हुआ। देखिए हमने फर्स्ट फंदा स्लिप किया है। तो देखिए हमने रो वन में क्या किया था, दो फंदे, देखिए ऐसे दो फंदे हमने उल्टा दो का एक किया था ना ऐसे, तो दो का एक करेंगे और एक फंदा हम ये सीधा बुनेंगे। देखिए तो हमारा यहाँ भी एक जाली वाला फंदा आ गया। सेम रो वन की तरह हमें करना है। देखिए इसकी डिज़ाइन जो है ना क्रोशिया जैसे बन के आती है। देखिए धागे को अपनी साइड करेंगे, वन टू, ये दो फंदे हम दो फंदों का एक करेंगे और धागा को अपनी ही साइड रख के देखिए हम इसे सीधा बुनेंगे, ठीक इस तरीके से। फिर धागे को अपनी साइड करेंगे और ये दो का एक करेंगे और फिर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे। देखिए इस तरीके से धागे को अपनी साइड करेंगे, अब ये दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे। देखिए वन ही रो की ही डिज़ाइन है सिर्फ, ठीक। दो फंदों का एक करेंगे, फिर वन फंदा ये सीधा बुनेंगे, फिर धागे को अपनी साइड करेंगे, दो का एक करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और वन ये साइड का एड स्टिच है, इसे उल्टा बुनेंगे, ठीक। तो यही टू रो आपको बार बार रिपीट करना है। थोड़ी सी डिज़ाइन बनाकर हम आपको फ्रेंड दिखा देते हैं। और तो फ्रेंड देखिए जब डिज़ाइन आप बनाते जाएंगे ना, शुरू स्टार्टिंग में आपको दो चार सिलाई में डिज़ाइन पता नहीं चलता है, तो देखिए जब बनाते जाएंगे ना तो ऐसे डिज़ाइन ये बन करके आएगी। देखिए जैसे क्रोशिया जैसा पैटर्न ये बनकर आया फ्रेंड। देखिए अगर शॉल स्टॉल मफलर बना रहे हो ना तो आप देखिए मोटी सिलाई से बनाइए, जैसे कि हमने ये नौ नंबर की सिलाई से देखिए डिज़ाइन पैटर्न हमने आपको बनाकर दिखाया, ठीक। अगर आप जैसे कि आप चाहें तो एट नंबर की सिलाई से भी बना सकते हैं, सिक्स नंबर की सिलाई से भी बनाइए। अगर नाइन आप चाहें अगर जैकेट और स्वेटर बना रहे हैं तो वैसे आप अगर नॉर्मल ऊल है तो आप जो है इसे टेन नंबर की सिलाई से भी बनाइएगा, बहुत ही प्यारा बनकर जैकेट वगैरह आता है। तो इसे आप बनाइए फ्रेंड। देखिए दोनों साइड से ये डिज़ाइन पैटर्न सेम सेम है, तो इसे आप बनाएं। आपको डिज़ाइन अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट डिज़ाइन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.